हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित। और आज की वीडियो redmi 9 power users के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो गाइस फाइनली यहाँ redmi 9 power device के लिए miui 13 update roll out हो चुका है, जिसका वर्जन है 13.0.1.0। तो गाइस ये miui 13 update है जो कि redmi 9 power device के लिए रोल आउट हो चुका है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस अपडेट को डाउनलोड कर सकते हो अपने redmi 9 power device के लिए। तो गाइस वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना एंड then channel पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल आपको करना क्या है, आपको सिंपली अपने क्रोम ब्राउज़र पर चले जाना है एंड then Chrome browser पर जाने के बाद आपको सिंपली अपने सर्च बार पर सर्च करना है miui 13 stable link. तो गाइस आपको सिंपली ये सर्च करना है। तो जैसे आप ये सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ सबसे फर्स्ट नंबर पर एक वेबसाइट दे रखी होगी miui 13 stable link for Xiaomi, Redmi and Poco download. तो आपको सिंपली इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। तो जैसे आप वेबसाइट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करना है और गाइस स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ सबसे फर्स्ट नंबर पर xiaomi के डिवाइस की लिस्ट दे रखी है। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करते जाना है। और गाइस स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ सेकंड नंबर पर रेडमी के डिवाइस की लिस्ट आ जाएगी। तो यहाँ आपको redmi 9 power device find करना है। तो यहाँ आपको सिंपली से स्क्रॉल करना है। और गाइस स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ नीचे की साइड आपका redmi 9 power device आ जाएगा एंड उसके बगल में आप अपडेट का वर्जन चेक कर सकते हो जो कि है 13.0.1.0। एंड गाइस ये अपडेट इंडिया का है। और गाइस इसी के बगल में रेड कलर में डाउनलोड लिंक दे रखी है, तो आपको सिंपली इस डाउनलोड लिंक पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप यहाँ डाउनलोड लिंक पे क्लिक करोगे तो यहाँ आपका redmi 9 power device के लिए miui 13 update download होने लगेगा। तो आपको सिंपली इस अपडेट को डाउनलोड होने देना है अपने redmi 9 power device के लिए। बट गाइस मेरे को यहाँ अपडेट डाउनलोड नहीं करना है क्योंकि मेरे पास यह Redmi Note 11 device available है और मैं आपको इस डिवाइस से प्रोसेस बता रहा हूँ कि कैसे आप अपने redmi 9 power device के लिए ये miui 13 update download कर पाओगे। तो मैं इस अपडेट को कैंसिल कर दे रहा हूँ। बट गाइस जैसे आपका ये अपडेट डाउनलोड हो जाए तो आपको अपनी होम स्क्रीन पर आ जाना है। And then guys home screen पर आने के बाद आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है।
और फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद अब मैं आपको इसके इंस्टॉल करने का प्रोसेस ही बता दे रहा हूँ कि आप इस अपडेट को कैसे अपने Redmi 9 power device में इंस्टॉल करोगे। तो गाइस सेटिंग में आने के बाद आपको अपने अबाउट फ़ोन पर जाना है और अबाउट फ़ोन पर जाने के बाद आपको अपने miui वर्जन पर टैप करना है। तो गाइस जैसे आप miui वर्जन पर टैप करोगे तो यहाँ आपका बिग साइज में miui का लोगो खुलकर आ जाएगा। तो आपको सिंपली उस लोगो पे कंटिन्यूसली क्लिक करते रहना है। तो गाइस जैसे आप यहाँ कंटिन्यूसली क्लिक करोगे तो यहाँ आपका एडिशनल फीचर ऑन हो जाएगा और फीचर ऑन होने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ सबसे ऊपर की साइड कॉर्नर में थ्री डॉट दे रखे हैं, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आपके सामने कुछ ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। तो यहाँ सेकंड नंबर पर चूज अपडेट पैकेज लिखा होगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आपके सामने आपके डिवाइस के सारे फोल्डर खुलकर आ जाएंगे। एंड देन आपने जिस भी फोल्डर में अपने अपडेट को डाउनलोड किया होगा आपको उस फोल्डर को ओपन कर लेना है। एंड देन फोल्डर ओपन करने के बाद आपको अपने अपडेट पे क्लिक करना है। तो जैसे आप अपने अपडेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ आपके सामने नीचे की साइड ओके का ऑप्शन आ जाएगा। आपको उसको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सिंपली से बैक करना है। तो जैसे आप यहाँ बैक करोगे तो यहाँ आपका अपडेट आ जाएगा। तो आपको सिंपली उस miui 13 update को अपने Redmi 9 power device में इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइज इस तरीके से आप अपने Redmi 9 power device के लिए ये miui 13 update download कर पाओगे और मैंने यहाँ इंस्टॉल करने का प्रोसेस ही बता दिया। तो गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को एक लाइक करें एंड देन चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.